नमस्कार मैं हुमेगा सेंग और आप सभी का स्वागत है SPN 9 News में आर्जडी सुप्रीमो लालू प्रशाद यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव इन दिनों फिर से एक बार अपने रिष्टे को लेकर चर्चे में है जिहां जिस तरह से तेजप्रताप यादव ने अपनी पतनी को छोड़ दिया था उसके बाद चर्चाओं का बाजार काफी गर्म था कि आखिर इन दोनों के रिष्टों में दरार क्यों आए और ऐसे में देखा जा रहा है कि एक बार फिर से अपनी पतनी एश्वरिया के उपर एक बड़ा खुलासा करते हुए नजर आ रहे हैं तेजप्रताप यादव जिहां हाली में फेस्वरिया के रिष्टे के बारे में जो सचाई है वो आगे रखी और साथी एश्वरिया और एश्वरिया के परिवार के बारे में एक बड़ा खुलासा किया है इस पोस्ट के बाद तेजस्वी यादव लाइव आकर फेसबूप पर एस्वरिया के परिवार वालों पर बयान देते हुए नजर आ रहे थे दरसल यहाँ पर लालू यादव की तब्यत खराब है ऐसे में पूरा परिवार लालू यादव को लेकर काफी चिंता में है और यहाँ पर तेजप्रताब का कहना है कि इसी सिचुएशन का फायदा एस्वरिया और उनके परिवार वाले उठारे जिहां यहाँ पर दस करोर रुपे की मांग तेजप्रताब यादव के सामने रख दिया है एस्वरिया के परिवार वालों ने और यह मांगे इसलिए रखा गया है क्योंकि तालाख चाहते हैं यहाँ पर तेजप्रताप यादव अपनी पत्नी एश्वरिया से और अगर यह तालाख उन्हें चाहिए तो इसके लिए 10 करोर रुपे उन्हें एश्वरिया के परिवार वालों को देना पड़ेगा साथी यहाँ पर कई सारे आरोप जो है उन्होंने अपनी पत्नी एश्वरिया के उपर लगाया है आपको बता दे कि तेजप्रताप यादव को कहना है कि एश्वरिया जो है एक नंबर की धोकेबाज लर्की थी वो औरतों का समान करते हैं लेकिन जब बात उनकी मा की आती है तो फिर वो किसी को भी नहीं देखते हैं जिहां यहाँ पर एश्वरिया पर गर्मभीर आरोप लगाते हुए तेजप्रताप यादव ने खुलासा किया है कि एश्वरिया जो है उनके परिवार वालों के प्रती सही नहीं था उनके मा के प्रती सही नहीं था और उनके परि एश्वरिया का रवया था उनकी मा के प्रती वो तेजप्रताप यादव को अच्छा नहीं लगा और इसी बात को तेजप्रताप यादव बोलते भी नजर आए उन्होंने कहा कि मैं अपने मा की आँखों में आसू नहीं देख सकता जो एश्वरिया का रवया था मेरी मा के प जो है तेज प्रताप यादव ने दुनिया के सामने रखा है फिलाल देखना यही है कि जो दावा तेज प्रताप यादव यहां पर एश्वरिया अपनी पतनी को लेकर और उनके पडिवार वालों को लेकर जो कर रहे किया वो सही है क्योंकि उन्होंने कहा है कि जल्द ही वो स खबूतों के साथ सारे दावे जो है वो सही साबित करके दिखाएंगे फिलाल आज के लिए बस इतना ही आगे की खबरों के लिए देखते रहे स्पनाई नियूस दनिवाद